Hello guys, GS for competition में आपका स्वागत है और आज का टॉपिक lord amherst है। गाइस, 1823 से 1828 तक बंगाल के गवर्नर जनरल के रूप में इन्होंने कार्य किया है। इतिहास के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर बात करें तो इस गवर्नर जनरल के समय में सबसे महत्वपूर्ण दो घटनाएं घटित होती हैं। पहला, इन्हीं के टाइम पीरियड में बर्मा की बात करें तो बर्मा युद्ध इन्हीं के टाइम पीरियड में हुआ था। गाइस नोट कर लीजिए, यानी lord amherst का टाइम पीरियड बर्मा वॉर के लिए जाना जाता है। ये वॉर 1824 में हुआ था। यानी 1824 के पहले बर्मी युद्ध के लिए अग्रणी असम की उद्घोषणा की गई थी इन्हीं के टाइम पीरियड में। और दूसरा सबसे महत्वपूर्ण घटना 1824 में बैरकपुर में जो म्यूटनी हुई थी इन्हीं के टाइम पीरियड में हुआ था मेरे दोस्तों, इन्हीं के टाइम पीरियड में हुआ था। यानी 1824 का बैरकपुर का विद्रोह सैनिकों का इसी के टाइम पीरियड में हुआ था। साथ साथ में इन्हीं के टाइम पीरियड में मलाया पेनिनसुलर को ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया गया था, इसका अधिग्रहण किया गया था गाइस, किसके टाइम पीरियड में? lord amherst के टाइम पीरियड में। अगर lord amherst के टाइम पीरियड की बात करें तो lord amherst का टाइम पीरियड वेदांता कॉलेज की स्थापना के लिए भी जाना जाता है। इस वेदांता कॉलेज की स्थापना राजा राम मोहन राय के द्वारा किया गया था और इसी राजा राम मोहन राय के द्वारा 1828 में ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी और उस समय भारत के एज ए बंगाल के गवर्नर जनरल के रूप में lord amherst उस समय काम कर रहे थे। I hope guys कि आपको हमारा ये वीडियो बहुत पसंद आ रहा हो। गाइस ये सारे के सारे वीडियो UPSC, PSC, साथ साथ में SSC के साथ साथ गाइस TGT, PGT, साथ साथ में JRF और नेट को ध्यान में रख करके सारे कंटेंट दिए जा रहे हैं गाइस। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखा कीजिए। I hope कि आपको ये हमारा कंटेंट पसंद आ रहा हो। Thank you, take care and जय हिंद दोस्तों।